दोस्तों ask Mechnology the edutech informative channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आगे आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की अपडेट्स आपको मिल जाएं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष और स्वागत है आपका ask Mechnology the edutech informative channel पे। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Procedure for Purchase के बारे में कि जो purchase डिपार्टमेंट है वो किस तरीके से काम करता है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स वो मेंटेन करते हैं, कौन-कौन से रिकॉर्ड्स अपने पास रखते हैं, क्या-क्या उनकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के अंडर आता है। तो हम डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में purchase डिपार्टमेंट के बारे में। तो आप आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखना, I hope आपको video pasand aayegi। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, मुझे मोटिवेट करें और साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें क्योंकि इसी तरीके से शानदार वीडियोस आगे भी आने वाली हैं, तो उनकी अपडेट्स आपको मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, जिस तरीके से आप मुझे यूट्यूब पर सपोर्ट कर रहे हैं उसी तरीके से आप मुझे एफबी और Instagram पे भी सपोर्ट करें, वहाँ पे भी मुझे आप ज्वाइन करें, वहाँ पे भी आपको अपडेट्स और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट देखने को मिलेगा। आप सिंपली एफबी पे या Instagram पे ask Mechnology सर्च करके उस अकाउंट्स तक पहुँच सकते हैं, या फिर नीचे दिए गए लिंक्स पे भी आप क्लिक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसकी डिटेल्स दी गई है, तो आप मुझे वहाँ पे भी सपोर्ट करें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गवाए Procedure for Purchase के बारे में बात करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Come back with the bang.
तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं Procedure for Purchase के साथ। सबसे पहले इसके पर्पस की बात आती है कि हमने ये प्रोसीजर किस लिए बनाया है। तो हमने ये इंश्योर करने के लिए बनाया है ताकि जो भी हम परचेजिंग करते हैं, जो भी ख़रीदारी करते हैं हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, उसका पूरा ब्यौरा हमारे पास रहे और जो भी हमारे अप्रूव्ड सप्लायर हैं उनके लिए हम पीओज जनरेट करें, या फिर जो भी हम डायरेक्ट purchase करते हैं मार्केट से अपने रिक्विजिशन स्लिप के बेस्ड पे, वो चीज़ हम फॉलो करें और सप्लायर को इवेल्युएट करें, ठीक है, उनका मूल्यांकन करें, उनकी मॉनिटरिंग करें और साथ ही में सप्लाई डेवलपमेंट प्रोग्राम को भी समझें। तो ये हमारा पर्पज़ हो गया प्रोसीजर का। स्कोप की तरफ बढ़ते हैं। तो स्कोप में यहाँ पे क्या है, जो भी हमारे परचेजिंग आइटम जैसे कि रॉ मटेरियल हो गया, इंजीनियरिंग आइटम हो गया, उनमें ये प्रोसीजर हमारा लागू होता है। और साथ ही में जो भी हमारा सप्लायर को इवेल्युएशन करना है, हमें उसका मूल्यांकन करना है, ठीक है, अपने purchase ऑर्डर के बेसिस पे कि उसकी परफॉर्मेंस कैसी है, तो वहाँ पे ये हमारा लागू होता है। और सप्लायर को हम जब डेवलप करते हैं, सप्लायर्स इसमें वो आते हैं हमारे जो कि मैन्युफैक्चरर हैं, ठीक है, तो उनकी डेवलपमेंट के लिए हम इसमें काम करते हैं, तो वहाँ पे ये लागू होता है। और प्रोसेस ओनर यहाँ पे आते हैं हमारे production manager, quality incharge, purchase head और प्लांट हेड। तो अब इसकी प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं कि ये प्रोसीजर क्या कहता है। तो सबसे पहले यहाँ पे इनपुट के रूप में हमने लिया है assessment of NPD requirements, customer requirements, cost reduction और सप्लायर परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे फिर एक्टिविटीज़ निकल के आती हैं हमारी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सिलेक्शन ऑफ न्यू सप्लायर। तो जो भी हमारे प्रोडक्शन मैनेजर हैं, purchase हेड है, एमआर है, क्वालिटी इंचार्ज है, एनपीडी एचओडी है, प्लांट हेड है, वो क्या करेंगे, एसेस करेंगे न्यू सप्लायर को कि क्या ये केपेबल है, क्या ये सुटेबल है हमारे प्रोडक्ट को बनाने के लिए, नए प्रोडक्ट को बनाने के लिए। तो जैसा भी N P D H O D फिर उसे अगर अप्रूव कर देता है तो फिर हम उसकी रिपोर्टिंग डायरेक्टर को कर देंगे, डायरेक्टर को उसके बारे में इन्फॉर्म कर देंगे। यहाँ पे आउटपुट के रूप में हमें मिलेगा सप्लायर सिलेक्शन फॉर्म और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी purchase head, N P D, H O D और डायरेक्टर की। नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा, इसमें हम इनपुट में क्या लेंगे, सैम्पल्स। तो इसके आधार पे जो हमारी एक्टिविटी यहाँ पे निकल के आती है, अगर वो हमारे नए सप्लायर के सैंपल हमें सूटेबल मिलते हैं और सप्लायर सिलेक्शन फॉर्म में वो ऑथराइज हमको मिल जाता है, तो उस टाइम पर हम क्या करेंगे, सप्लायर को एक कैटेगरी में डाल देंगे, जिस भी प्रकार का वो प्रोडक्ट बनाता है, जिस भी नेचर का, तो उस टाइप से हम उसे एक कैटेगरी में डाल देंगे कि कौन सा हमारे सप्लायर है, रॉ मटेरियल देगा या जॉब वर्क करेगा या फिर जो भी कैटेगरी उसकी बनती है, और उसको फिर हम एक स्पेसिफिक नंबर दे देंगे, एक सप्लायर कोड दे देंगे, एक वेंडर कोड उसे हम इशू कर देंगे। उसका फॉर्मेट कुछ भी रह सकता है, जैसे कि डेट, मंथ, ईयर के साथ सीरियल नंबर लगा देते हैं, या फिर एबीसी कोई ऑर्गेनाइजेशन है उसका हमारा यहाँ पे कोड आ जाता है। तो इस तरीके से कोई भी कोड हम जनरेट कर सकते हैं उसका अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग। यहाँ पे फिर आउटपुट के रूप में हमें मिलता है सप्लायर सिलेक्शन फॉर्म और रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे सेम ही रहती है। नेक्स्ट अब यहाँ पे चलते हैं स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे बोला गया है इनपुट के रूप में हम क्या लेंगे, first year performance more than seventy percent. तो सप्लायर की हमारी फर्स्ट ईयर की परफॉर्मेंस सेवेंटी परसेंट से ऊपर हो, इसको हम एज अ इनपुट लेंगे। फिर यहाँ पे एक्टिविटीज़ जो आती हैं, तो जब हमारा सप्लायर अप्रूव हो जाता है, उसके सैंपल के अकॉर्डिंग कॉस्टिंग वगैरह सब कुछ फिक्स हो जाती है, तो उसके बाद हम क्या करते हैं, सप्लायर ऑडिट करते हैं, सप्लायर ऑडिट चेक शीट के अकॉर्डिंग, ठीक है। फिर उसमें जो भी एनसीज अगर निकलती हैं तो उसका फिर कापा रेज होता है और फिर उसके कापा को सबमिट करना पड़ता है सप्लायर को। और अगर वो कापा सबमिट नहीं कर पाता है फिफ्टीन डेज़ की जो हमने उसे डेडलाइन दी है, वो अपने ऊपर होता है कि आप कितना उसे टाइम देते हैं, वन वीक में कापा मांगते हैं या फिर फिफ्टीन डेज़ में मांगते हैं या ट्वेंटी डेज़ में मांगते हैं। तो अगर वो टाइम लिमिट के अकॉर्डिंग हमें कापा सबमिट नहीं कर पाता है तो उसके पास प्रॉपर जस्टिफिकेशन होना चाहिए उस चीज़ का, पर कापा वो ज़रूर देगा इस चीज़ का। फिर आउटपुट के रूप में यहाँ पे हमारा आता है अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ सप्लायर और सप्लायर परफॉर्मेंस रेटिंग। यहाँ पे हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है purchase हेड और क्यूए हेड की। फिर नेक्स्ट स्टेप में हमारा पीपैप डॉक्यूमेंट्स को हम एज अ इनपुट लेंगे। इसमें हम अपने नए सप्लायर से इनिशियल जो लॉट मंगवाएंगे, एक पीपैप लॉट, सैंपल लॉट से मंगवाएंगे पीपैप डॉक्यूमेंट्स के साथ, जो भी हमारी रिक्वायरमेंट है वो डॉक्यूमेंट्स भी वो सबमिट करेगा साथ में, और कॉस्ट, क्वालिटी, डिलीवरी, रिलायबिलिटी, इन सभी पैरामीटर्स को हम सप्लायर के चेक करेंगे और इनके बेसिस पे अगर वो पास हो जाता है तो हम उसे अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ सप्लायर में ऐड कर देंगे, लिस्ट को हम अपडेट कर देंगे। और पहले एक साल उसकी परफॉर्मेंस को हम क्लोजली मॉनिटर करेंगे क्योंकि वो हमारे लिए नया है और जो उसकी परफॉर्मेंस है वो सेवेंटी परसेंट से अबव ही होनी चाहिए लगातार। यहाँ पे हमारा आउटपुट के रूप में हमें मिल जाता है अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ सप्लायर और यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी purchase और क्वालिटी हेड की रहती है। तो अगले स्टेप में हमने अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ सप्लायर को एज अ इनपुट लिया है। जब हमारा सप्लायर डेवलप हो जाएगा वो हमारी लिस्ट में ऐड हो जाएगा अप्रूव्ड लिस्ट में, तो फिर हम क्या करेंगे, उस सप्लायर को अपनी क्वालिटी के बारे में जो भी हमारी रिक्वायरमेंट है उसे हम अपने purchase ऑर्डर के थ्रू उसे वो इन्फॉर्मेशन देंगे और जो भी हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं उसको हमारे सप्लायर को फुलफ़िल करना पड़ेगा। फिर आउटपुट के रूप में हमारे यहाँ पे निकल जाएगा purchase ऑर्डर। तो जो हमने वो पीओ दे दिया उसे, जिसमें पीओ में सारी जानकारी है, क्वांटिटी की और क्वालिटी हर चीज़ की जिसमें जानकारी है, तो वो हमें एज अ आउटपुट डॉक्यूमेंट मिल जाएगा। यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी purchase हेड की। फिर नेक्स्ट जो हमारा स्टेप है इसमें है purchase requirement such as spare part requisition slip को हमने एज अ इनपुट लिया है। फिर यहाँ पे हमारी एक्टिविटी निकल के आती है परचेजिंग की। तो इसमें जब purchase डिपार्टमेंट को इमीडिएट रिक्वायरमेंट मिलती है किसी भी स्पेयर पार्ट की परचेजिंग के लिए, तो वो purchase रिक्विजिशन स्लिप के बेसिस पे वो परचेजिंग करेगा या फिर उस पर अप्रूव्ड कोटेशन ऑफ सप्लायर होनी चाहिए, इसके बिना वो परचेजिंग नहीं करेगा। और आउटपुट के रूप में हमारे पास आएगा सप्लायर्स कोटेशन और purchase ऑर्डर। यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी purchase हेड, डायरेक्टर और प्लांट हेड की होती है। तो नेक्स्ट स्टेप में हमारा आता है कस्टमर ऑर्डर्स को हमने एज अ इनपुट लिया है, तो इसके अकॉर्डिंग एक्टिविटी मिलती है। जब हमको कस्टमर ऑर्डर मिल जाएगा तो हम मटेरियल प्लानिंग करेंगे, फिर उसके लिए फिर उसमें रिव्यू करेंगे हम कि स्टॉक में हमारे पास कितना मटेरियल पड़ा है और कितना हमें और ख़रीदने की ज़रूरत होगी, तो उसके अकॉर्डिंग हम प्लानिंग करेंगे और फिर एक purchase ऑर्डर बनेगा। तो सबसे पहले हम सप्लायर को purchase ऑर्डर देंगे, उसके बाद फिर हम उसको purchase शेड्यूल इशू कर देंगे कि इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग इस इस क्वांटिटी में हमको मटेरियल मिलना चाहिए। आउटपुट के रूप में यहाँ पे मिलेगा हमें purchase ऑर्डर और purchase शेड्यूल। रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे purchase हेड और डायरेक्टर और प्लांट हेड की रहेगी। तो अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा आता है यहाँ पे, तो यहाँ पर इनपुट में हमें मिलता है फ्री फॉर्म में डायरेक्ट purchase. तो अगर डायरेक्ट purchase करना पड़ता है purchase डिपार्टमेंट को कोई भी मटेरियल रिक्वायरमेंट के बेसिस पे मार्केट से, तो वो पहले ये इंश्योर करेगा कि उसके पास अप्रूव्ड कोटेशन होनी चाहिए उस सप्लायर की। जैसे कि कई बार क्या होता है, कोई ऐसी शॉप्स होती हैं जहाँ से हम डायरेक्ट अपना मटेरियल ख़रीदते हैं, तो उसमें भी हमारे पास जो भी अथॉरिटी हमारी एमडी हो सकते हैं या फिर प्लांट हेड, तो उनका अप्रूवल हमारे पास होना चाहिए कि जो कोटेशन उसकी है कि अप्रूव्ड होनी चाहिए कि ये जो दुकानदार है, ये जो हमारा सप्लायर है, ये जो डायरेक्ट जिससे हम ख़रीदते हैं मटेरियल, ये हमें सही रेट पे देता है, अच्छे रेट पे देता है, तो वो हमारे पास जानकारी होनी चाहिए, तभी उस बेसिस पे हम डायरेक्ट मार्केट से कोई चीज़ purchase करेंगे। यहाँ पे जो हमारा आउटपुट के रूप में आता है वो है purchase of item from local traders. Responsibility यहाँ पे purchase हेड और डायरेक्टर की होती है। वैसे यहाँ पे प्लांट हेड भी आ सकते हैं, तो वो डिपेंड करता है कि कौन अप्रूवल अथॉरिटी है, उसके बेसिस पे यहाँ पे हम रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है हमारा यहाँ पे, उसमें purchase of any item from any kind of supplier, इसे इनपुट लिया गया है, तो यहाँ पे एक्टिविटी हमारी आएगी। तो अगर ऐसी कोई कंडीशन होती है कि हमें कुछ भी मटेरियल किसी भी सप्लायर से ख़रीदना पड़ जाता है, ऐसा मतलब कि कोई इमरजेंसी हो सकती है, उस केस में हम क्या करेंगे, जो सप्लायर की वो कोटेशन है उसे क्लोज़ कर देंगे ख़रीदने के बाद, ठीक है, वो कोई अप्रूव्ड कोटेशन नहीं होगी और उसे फिर हम अपने बिल के साथ अटैच करके रखेंगे फॉर फ्यूचर रेफरेंस कि हमने वो मटेरियल उस टाइम पे कितने का ख़रीदा था। यहाँ पे हमारा आउटपुट में फ्री फॉर्मेट में वो कोटेशन आ जाती है, इसमें कोई रिजिड फॉर्मेट उसका नहीं है और रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे सेम रहती है purchase हेड और डायरेक्टर की। नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या मिलता है इनपुट के रूप में, अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ सप्लायर। तो जब अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ सप्लायर हमें एज अ इनपुट मिलती है तो यहाँ पे एक्टिविटी आती है हमारी उसके लिए। तो जो भी अप्रूव्ड सप्लायर हमारे होते हैं उससे जब हम परचेजिंग करते हैं तो उसके लिए पीओ रिलीज़ करते हैं। सबसे पहले पीओ प्रिपेयर करना होता है, कोई भी हमें प्रोक्योरमेंट करनी है, कोई भी चीज़ मंगानी है अगर अपने सप्लायर से, तो उसके लिए हम पीओ प्रिपेयर करेंगे। किस बेसिस पे, जो भी हमारी रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट है उसके बेसिस पे हम पीओ बनाएंगे और उस पीओ में हम क्या-क्या स्पेसिफाई करेंगे, प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन बताएंगे, स्पेसिफिकेशन बताएंगे और कोई रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट हमारी वो मेंशन करेंगे उसमें। और अगर उसमें हमें टेस्ट सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है वो उसमें हम मेंशन करेंगे और डिलीवरी डेट और ट्रांसपोर्ट की जानकारी भी उसमें डालेंगे। यहाँ पे आउटपुट के रूप में हमें purchase ऑर्डर मिल जाएगा और यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी purchase हेड और डायरेक्टर की होगी। फिर नेक्स्ट स्टेप में जब purchase ऑर्डर को हम एज अ इनपुट लेंगे फिर हमारी एक्टिविटी वहाँ पे रह जाएगी कि हमें मटेरियल का फॉलोअप करना है अपने सप्लायर से कि वो कब तक सप्लाई करेगा, क्या रहेगा, उसके साथ हमारा फॉलोअप चलेगा रेगुलर। वो फॉलोअप को हमें फिर ट्रैक करना है आउटपुट के रूप में। वो हम किसी फॉर्मेट में, किसी फ्री फॉर्मेट में भी ट्रैक कर सकते हैं या फिर वो मेल के थ्रू हो सकता है या टेलीफोनिक हो सकता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे purchase हेड और डायरेक्टर और प्लांट हेड की रहेगी। फिर यहाँ पे जो नेक्स्ट हमारी इनपुट आती है वो है purchase order, incoming inspection note और कस्टमर कंप्लेंट रिकॉर्ड। इस एक्टिविटी में हम सप्लायर की मॉनिटरिंग करेंगे, सप्लायर की परफॉर्मेंस को मॉनिटर करेंगे इन क्राइटेरियाज के बेस पे, जिसमें आता है हमारा डिलीवरी परफॉर्मेंस, क्वालिटी परफॉर्मेंस और या फिर उसने कोई प्रीमियम फ्रेट्स भरे हैं वो प्रीमियम फ्रेट्स आ जाएंगे। और कस्टमर जहाँ पे हमारा कस्टमर को नुकसान हुआ है और कोई फील्ड रिटर्न्स हमारे आए हैं उसके अकॉर्डिंग हम उसकी परफॉर्मेंस को मॉनिटर करेंगे। यहाँ पे हमारा जो आउटपुट निकल के आएगा वो आएगा सप्लायर परफॉर्मेंस रेटिंग और यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी purchase हेड और डायरेक्टर्स की रहेगी। अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में हमने इनपुट में लिया है purchase. तो यहाँ पे एक्टिविटी हमारी आती है। तो यहाँ पे जो हमने परफॉर्मेंस इवेल्युएशन करना है वो purchase ऑफ रॉ मटेरियल या फिर पैकिंग मटेरियल का करना है अपने शेड्यूल्स और पीओज के अकॉर्डिंग, उसकी जो भी सप्लाई रही है उसके अकॉर्डिंग हम सप्लायर का परफॉर्मेंस इवेल्युएशन करेंगे। आउटपुट के रूप में वही सेम चीज़ हमें मिलती है यहाँ पे सप्लायर परफॉर्मेंस रेटिंग और रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे सेम रहती है। नेक्स्ट स्टेप जो हमारा है वो है इनकमिंग इंस्पेक्शन। तो यहाँ पे फिर हम क्या करेंगे, जो भी हमने इनकमिंग में क्वालिटी इंस्पेक्शन करी है तो डिपार्टमेंट उसमें क्वालिटी की रेटिंग देगा उसके अकॉर्डिंग अपने सप्लायर की कि किस तरीके का मटेरियल आता है उसका, कि ऐसी वो क्वालिटी हमें प्रोवाइड कर रहा है। तो यहाँ पे फिर हमारी आउटपुट के रूप में क्वालिटी रेटिंग मिल जाएगी और यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाएगी purchase हेड की और क्वालिटी इंचार्ज की। नेक्स्ट स्टेप में हमारी जो इनपुट है वो है सप्लायर परफॉर्मेंस रेटिंग।
तो सप्लायर परफॉर्मेंस रेटिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पे एक्टिविटी है हमारी। तो जैसी भी परफॉर्मेंस रही है सप्लायर की, उसके बारे में हम उसे कम्युनिकेट करेंगे पीरियडिकली। हर साल हमें ये चीज़ करनी है और फॉलो अप करेंगे फिर उसके एक्शंस पे, जो भी उसने अप्रोप्रिएट करेक्टिव एक्शंस लिए हैं उसका हम फॉलो अप करेंगे। फिर यहाँ पे आउटपुट हमारा आता है कम्युनिकेशन टू द सप्लायर, ठीक है, कम्युनिकेट हमें करना पड़ेगा सप्लायर से। और यहाँ पे हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी purchase हेड और डायरेक्टर की हो जाती है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो नेक्स्ट स्टेप में हमारा आता है पुअर परफॉर्मेंस और सप्लायर परफॉर्मेंस रेटिंग। तो यहाँ पे हम सप्लायर को कम्युनिकेट करेंगे अगर उसकी पुअर परफॉर्मेंस है लगातार, और उसे हम डीलिस्ट कर सकते हैं, अप्रूव्ड सप्लायर लिस्ट से हम उसे हटा सकते हैं अगर उसकी कंटिन्यूसली परफॉर्मेंस 60% से कम रहती है। और डीलिस्ट करने से पहले हम उसे 3 बार वार्निंग लेटर देंगे, उसे वार्निंग इशू करेंगे कि वो अपनी क्वालिटी को सुधारे, उसे अवेयर करेंगे उसके बारे में, इम्प्रूव करवाएंगे उसकी क्वालिटी। जो भी health safety environment quality system है उसके बारे में हम उसे अवेयर करेंगे, उसकी हेल्प करेंगे उसे इम्प्रूव करने में। उसे 3 बार हम वार्निंग देंगे। अगर वो फिर भी नहीं सुधरता है, फिर भी उसकी जो परफॉर्मेंस है 60% से बिलो ही रहती है लगातार, तो फिर हम उसे अप्रूव सप्लायर लिस्ट से डीलिस्ट कर सकते हैं। और अगर वहाँ पे हमारे कस्टमर का इन्वॉल्वमेंट रहता है, हो सकता है डेवलपमेंट के टाइम पे कस्टमर ने हमें सजेस्ट किया हो सप्लायर, या फिर कस्टमर की इन्वॉल्वमेंट उसमें रही हो जब हमने वो सप्लायर सेलेक्ट किया था, तो उसकी जानकारी हमें कस्टमर को भी देनी पड़ेगी कि हमने इस तरीके से उसे डीलिस्ट कर दिया है। यहाँ पे आउटपुट के रूप में हमें मिलेगा supplier delist from approved list of supplier, और रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे purchase हेड और डायरेक्टर की होगी। नेक्स्ट जो हमारा स्टेप है वहाँ पे हमने पुअर परफॉर्मेंस और सप्लायर परफॉर्मेंस को दोबारा से इनपुट में लिया है। तो यहाँ पे हमारी एक्टिविटी आगे जो स्टेप है इसमें वो बनती है सप्लायर डीलिस्टिंग, स्विचिंग या फिर चेंजिंग। तो यहाँ पे एक्टिविटी में कहा गया है कि सप्लायर को डीलिस्ट करने से पहले, चेंज करने से पहले या फिर किसी और सप्लायर पे स्विच करने से पहले हम अपनी मिनिमम इन्वेंट्री लेवल को मेंटेन करेंगे। ऐसा नहीं कि हमने डायरेक्ट सप्लाई उससे बंद करने को कह दिया और अगले दिन से माल बंद हो गया आना और हमारा भी काम बंद हो जाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। हम पहले अपने यहाँ पे इन्वेंट्री लेवल को मेंटेन करेंगे, प्लानिंग करेंगे, उसके अकॉर्डिंग फिर उसे डीलिस्ट करने की या फिर सप्लायर को स्विच करने की, चेंज करने की सोचेंगे, ताकि हमारे जो कस्टमर के ऑर्डर्स हैं उनमें भी डिले ना हो जाए। फिर यहाँ पे आउटपुट के रूप में हमें वही supplier delisting from approved list of supplier मिलेगा और रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे सेम रहेगी। नेक्स्ट यहाँ पे जो स्टेप है इसमें भी सेम हमारी इनपुट है। इसके बेसिस पे जो नेक्स्ट स्टेप हमारा आता है एक्टिविटी का, उसमें हम क्या करेंगे, जो भी हमने प्रॉपर्टी अपने सप्लायर को दे रखी है, हो सकता है ड्राइंग्स दे रखी हो, गेजेस, टूलिंग दे रखी हो अपनी, तो वो सब चीज़ हम उससे वापस ले लेंगे। और यहाँ पे आउटपुट हमारी वही सेम रहेगी, delisted from the approved list of supplier, और रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे सेम है। और नेक्स्ट जो यहाँ पे स्टेप है हमारा वो है सप्लायर परफॉर्मेंस रेटिंग। तो सप्लायर परफॉर्मेंस रेटिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पे एक्टिविटी हमारी बनती है जो भी इंटरेस्टेड पार्टी है हमारी, तो जब हमने सप्लायर परफॉर्मेंस रेटिंग के अकॉर्डिंग जैसे कि पिछले स्टेप में डीलिस्ट कर दिया था अपने पुअर सप्लायर को, तो अगर हमारी कोई इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं उसके जो डायरेक्ट कांटेक्ट में रहती हैं, जो उससे रिलेटेड हैं, जैसे कि हमने कोई मटेरियल बाहर से बनवाया फिर दूसरे से प्लेटिंग करवाया या फिर ट्रांसपोर्ट वाले जो जुड़े रहते हैं, तो उन सबको भी हम उसके बारे में इन्फॉर्म करेंगे कि ऐसे ऐसे ये हमारा सप्लायर अब बदल चुका है, अब चेंज हो चुका है या फिर ये वाला सप्लायर बंद हो चुका है, तो उसकी जानकारी हम इंटरेस्टेड पार्टीज़ को देंगे। यहाँ पे आउटपुट के रूप में वही सेम चीज़ हमें मिलेगी, delisted from the approved list of supplier. और फ्री फॉर्मेट में हमारा communication to the interested parties भी आउटपुट आ सकता है। और यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी सेम रहेगी purchase हेड और डायरेक्टर की। और नेक्स्ट स्टेप में इनपुट के रूप में हमें मिल जाता है सप्लायर सिलेक्शन फॉर्म। तो जब हमने डीलिस्ट कर दिया अपने सप्लायर को, तो डीलिस्ट करने से पहले हम सिमिलर सप्लायर को ढूंढेंगे, उसके बाद उसके सैम्पल्स देखेंगे, उसके बेसिस पे हम उसे अप्रूव करेंगे और साथ ही में अपने यहाँ पे मिनिमम इन्वेंट्री लेवल मेंटेन करके रखेंगे डीलिस्ट करने से पहले सप्लायर को। और फिर यहाँ पे आउटपुट के रूप में हमें मिल जाएगी अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ सप्लायर, क्योंकि उसमें हमारा पुराना सप्लायर निकल जाएगा और नया सप्लायर हमारा ऐड हो जाएगा, तो वो अपडेटेड लिस्ट हमको एज अ आउटपुट मिल जाएगी। यहाँ पे responsibility purchase head, N P D H O D और डायरेक्टर की रहेगी। फिर इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट यहाँ पे स्टेप आता है उसमें इनपुट है हमारी supplier not certified for I S O nine thousand one. तो अगर हमारा कोई सप्लायर ऐसा है जिससे हम मटेरियल लेते हैं, उसने आईएसओ का CERTIFICATION नहीं ले रखा है, तो हम उसे इंसिस्ट करेंगे कि भाई आईएसओ का CERTIFICATION ले वो, और हम उसे अवेयर करेंगे कि भाई ऐसा ऐसा हमारी जो रिक्वायरमेंट है, हमारी कॉन्ट्रेक्चुअल रिक्वायरमेंट, उससे हम बताएंगे, कॉर्पोरेट जो हमारी रिक्वायरमेंट्स है उसे हम बताएंगे और उसे इंसिस्ट करेंगे इस बारे में कि आईएसओ 9001 वो ले, उनकी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करें, जो भी इन्वायरमेंटल ऑब्लिगेशंस हैं इंक्लूडिंग सप्लायर के लिए, वो उन सब चीज़ की हम उसे जानकारी देंगे। यहाँ पे हमारा जो आउटपुट निकल के आता है वो आता है action plan for the supplier. तो एक्शन प्लान आउटपुट बन जाएगा हमारा, जो भी उसकी रिक्वायरमेंट्स होंगी उनको मदद करेंगे हम डेवलप करने में। सप्लायर डेवलपमेंट एक्टिविटी यहाँ पे आएगी, तो हमें डेवलप करना है तो उसे हेल्प करना है, उसे सपोर्ट करना है कि वो CERTIFICATION लिए, ऐसे ऐसे उसके लिए एक्शन प्लान प्रिपेयर करवाना है, उसके बेसिस पे वहाँ पे एक्शन करवाने हैं उसके प्लांट में। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी में यहाँ पे हमारे आ जाते हैं क्वालिटी हेड। नेक्स्ट स्टेप में हमारा supplier audit plan as a input हम लेते हैं। इसके बेसिस पे हमारी एक्टिविटीज़ आती हैं कि इंटरनल ऑडिटर की टीम्स को ऑडिट करनी है सप्लायर्स के यहाँ पे जाके, और सप्लायर ऑडिट प्लान के अकॉर्डिंग वो ऑडिट करेंगे और उन सभी के रिकॉर्ड को मेंटेन भी रखेंगे सप्लायर ऑडिट रिपोर्ट के रूप में। और यहाँ पे हमारा आउटपुट यही आएगा सप्लायर ऑडिट चेक शीट। यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी क्वालिटी हेड की। फिर सप्लायर ऑडिट चेक शीट हमारी इनपुट में आ जाएगी, तो यहाँ पे एक्टिविटी हमारी बन जाएगी। जो सप्लायर को ऑडिट करा है हमारी टीम ने, तो उसके हम फॉलोअप करेंगे करेक्टिव एक्शंस के रिगार्डिंग। अगर वहाँ पे कोई इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है या फिर कोई एनसीज निकली है तो उसके बेसिस पे हम उससे कापा मांगेंगे, फिर उसे 15 डेज़ में कापा सबमिट करना पड़ेगा। तो अगर वो कापा सबमिट करने में डिले करता है तो सप्लायर के पास उसका प्रॉपर रीज़न होना चाहिए। और यहाँ पे आउटपुट हमारा आ जाता है corrective action from suppliers. Quality head की सेम यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है।
फिर नेक्स्ट स्टेप में हमने सप्लायर ऑडिट चेक शीट को ही एज अ इनपुट लिया है, तो यहाँ पे इसी एक्टिविटी का नेक्स्ट स्टेप हमारा आएगा। यहाँ पे हमारी ऑर्गेनाइजेशन ही रिस्पॉन्सिबल रहेंगी, जो भी हमें health safety environment quality system implement करना है अपने सप्लायर के यहाँ पे, तो उसकी जिम्मेवारी हमारी ही होगी। उसके बारे में हम ही अपने सप्लायर को अवेयर करेंगे, उसकी हेल्प करेंगे, उसको सारी इन्वायरमेंटल रिक्वायरमेंट के बारे में बताएंगे और किस तरीके से डिपोजिशन करना है अपने स्क्रैप का, उन सब चीज़ की जानकारी हम अपने सप्लायर को देंगे। आउटपुट के रूप में यहाँ पे same corrective action from supplier आएगा और रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे सेम ही रहेगी। नेक्स्ट स्टेप में हमारा supplier inspection report, raw material test certificate को हम एज अ इनपुट लेंगे। तो यहाँ पे इनपुट में ये इसलिए लिया गया है, जो भी हमारे एग्जिस्टिंग सप्लायर हैं उनकी सप्लायर इंस्पेक्शन रिपोर्ट, उनकी मटेरियल टेस्ट सर्टिफिकेट की रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग अगर हम कोई नया प्रोडक्ट डेवलप करते हैं तो एग्जिस्टिंग सप्लायर को हम उसके परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग, उसके सप्लायर इंस्पेक्शन रिपोर्ट, उसकी रेटिंग्स के अकॉर्डिंग उसे नया प्रोडक्ट हम दे सकते हैं। और अगर हम अपने सप्लायर को कोई नया पार्ट नॉमिनेट करते हैं तो उसके साथ वो हमें पी पैप फाइल भी सबमिट करेगा, ठीक है, पी पैप डॉक्यूमेंट्स भी देगा। अगर किसी केस में हमारा सप्लायर समर्थ नहीं है पी पैप देने में, अगर वो पूरी रिक्वायरमेंट्स को पी पैप की फुलफिल नहीं कर सकता, सारी डॉक्यूमेंटेशन नहीं कर सकता है, तो वहाँ पे उसे मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन तो करनी पड़ेगी, जैसे कि इंस्पेक्शन क्राइटेरिया देना पड़ेगा, रॉ मटेरियल टेस्ट रिपोर्ट देनी पड़ेगी, कंट्रोल प्लान्स और प्रोडक्ट इंस्पेक्शन रिपोर्ट हो गई, बेसिक क्वालिटी डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो उसे सबमिट करने ही पड़ेंगे। आउटपुट के रूप में यहाँ पे हमारा इनकमिंग इंस्पेक्शन नोट आ जाएगा। रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे क्वालिटी हेड और एनपीडी टीम की रहेगी। अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में हमारा सप्लायर इंस्पेक्शन रिपोर्ट को हमने एज अ इनपुट ले लिया। तो जैसे कि नेक्स्ट स्टेप में हमने सप्लायर को नया पार्ट डोमिनेट किया तो, तो इस स्टेप में हमने एक्टिविटी में क्या करना है, अपने सप्लायर को ड्राइंग्स प्रोवाइड करानी है और उसके यहाँ पे जाके फिर फीजिबिलिटी स्टडी भी करनी है कि क्या वो वाकई में फीजिबल है उस प्रोडक्ट को बनाने में, क्या वो सक्षम है, और उसकी लेआउट इंस्पेक्शन रिपोर्ट हमें चाहिए होगी, जो भी इनिशियल सप्लाई देगा वो उसकी, और साथ में टेस्ट सर्टिफिकेट्स भी चाहिए होंगे मटेरियल के, जो भी रिक्वायरमेंट है हमारी। आउटपुट के रूप में यहाँ पे आएगा हमारा इनकमिंग इंस्पेक्शन नोट और यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी में क्वालिटी हेड और एनपीडी टीम ही रहेगी। तो प्रोडक्ट सैंपल के अप्रूवल के बाद जो सप्लायर है हमारा वो प्रोडक्शन को स्टार्ट कर सकता है और हर एक लॉट के साथ वो हमें डिस्पैच की इंस्पेक्शन रिपोर्ट भेजेगा। आउटपुट के रूप में हमें यहाँ पे इनकमिंग इंस्पेक्शन नोट मिलेगा हमारा, उसके बिहाफ पे हम अपना आउटपुट में क्रॉस चेकिंग तो करते हैं इनकमिंग इंस्पेक्शन में, तो आउटपुट में हमें इनकमिंग इंस्पेक्शन नोट मिलेगा। यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी क्वालिटी हेड और एनपीडी टीम की ही रहेगी। नेक्स्ट स्टेप हमारा सेम ही अभी चल रहा है ये क्वालिटी इंस्पेक्शन रिपोर्ट। तो नेक्स्ट स्टेप में एक्टिविटी यहाँ पे है। तो जैसा कि अगर हमने नया पार्ट अपने एग्जिस्टिंग सप्लायर को नॉमिनेट किया था, अगर वो किसी केस में नहीं बना पाता उस पार्ट को, फेल हो जाता उस पार्ट को बनाने में, तो फिर हम एनपीडी टीम के साथ डिस्कस करके और सप्लायर के साथ डिस्कस करके उस पार्ट को अपने दूसरे सप्लायर को ट्रांसफ़र कर देंगे, कोई और सप्लायर को हम वो पार्ट दे देंगे। यहाँ पे आउटपुट के रूप में हमारा इनकमिंग इंस्पेक्शन नोट ही आता है। यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी रहेगी क्वालिटी हेड और एनपीडी टीम की। तो यहाँ पे इनपुट के रूप में हमारा आता है verification at report of selection team free format. तो वेरिफिकेशन करना है हमें, जो भी सिलेक्शन टीम ने जो भी सप्लायर हमारा सिलेक्ट किया है उसका हमें वेरिफिकेशन करना है, ठीक है। इसका कोई फ्री फॉर्मेट हो सकता है या फिर कोई कंट्रोल फॉर्मेट भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे फ्री फॉर्मेट रखा गया है, वो डिपेंड करता है ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर। तो यहाँ पे एक्टिविटी क्या आएगी, यहाँ पे लिखा हुआ है आउटसोर्स एक्टिविटी। आउटसोर्स एक्टिविटी मतलब है यहाँ पे कि जो भी हम चीज़ आउटसोर्स करवाते हैं, जो इन हाउस नहीं करते हैं, जैसे कि हो सकता है प्लेटिंग हम आउटसोर्स करवाते हो या फिर हार्डनिंग हम आउटसोर्स करवाते हो, ठीक है, कुछ मशीनिंग वगैरह हम करवाते हो आउटसोर्स। तो जो भी हम आउटसोर्स एक्टिविटी करवाते हैं वहाँ पे हम क्या करेंगे, वहाँ पे हो सकता है जो हमारी आउटसोर्स एक्टिविटी के लिए हमारा सप्लायर सेलेक्ट कर लिया वो purchase वाले ने, पर हम उसे वेरीफाई करेंगे। कौन वेरीफाई करेगा? जो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसकी बनती है, क्वालिटी हेड, एनपीडी और purchase हेड की भी खुद बनती है। तो वहाँ पे हमें ये वेरीफाई करना पड़ेगा कि जो सप्लायर को सिलेक्ट किया गया है वो न्यू सप्लायर सिलेक्शन क्राइटेरिया के बेसिस पे ही सिलेक्ट किया गया है, और जो भी आउटसोर्स एक्टिविटी करता है वो वहाँ पे हम उसकी ऑडिट करेंगे प्लान वाइज, ठीक है, रेगुलर बेसिस पे हम उसकी मॉनिटरिंग करेंगे। और यहाँ पे हमारा आउटपुट के रूप में आ जाएगा सप्लायर इंस्पेक्शन रिपोर्ट। रिस्पॉन्सिबिलिटी जैसा कि मैं आपको इसमें बताया चुका हूँ कि क्वालिटी हेड, एनपीडी और purchase हेड की रहेगी। तो अब यहाँ पे हमारा जो लास्ट स्टेप आता है वो आता है इनकमिंग इंस्पेक्शन नोट। इसको हम एज अ इनपुट लेंगे। तो इस एक्टिविटी में हम जो भी आउटसोर्स एक्टिविटी करवा रहे हैं आउटसोर्स सप्लायर से हमारे, तो उसकी एक्टिविटीज़ को हम एडिक्वेटली कंट्रोल करेंगे, अच्छी तरीके से कंट्रोल करेंगे। अगर कोई इशू आता है उसकी सप्लाई में तो हम उसे कॉल करेंगे, उसके यहाँ पे विजिट करेंगे, ठीक है। और कोई इश्यूज उसके लॉट में आए, कोई एनसी प्रोडक्ट उसने भेजे हैं तो उसका कापा भी हम रेज करेंगे, उससे हम कापा भी मांगेंगे। और यहाँ पे फिर आउटपुट के रूप में हमें मिलेगा सप्लायर कापा, और यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी रहेगी क्वालिटी हेड और purchase हेड की। तो यहीं पे जो हमारा ये Procedure for Purchase है वो उसकी प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। और यहाँ पे जो हमारे डॉक्यूमेंट आते हैं रेफरेंस के लिए वो हमारा आता है अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ सप्लायर, ठीक है, ये रेफरेंस डॉक्यूमेंट है, इसे हम रेफर करेंगे परचेजिंग के लिए। और जो रिकॉर्ड्स रेफरेंस के लिए हमें रखने हैं, जो रिकॉर्ड अपडेटेड रखने हैं, मेंटेन रखने हैं, उसमें आता है हमारा approved list of supplier, purchase order, purchase schedule. Purchase schedule का फ्री फॉर्मेट यहाँ पे लिखा है, कोई कंट्रोल्ड फॉर्मेट भी हम बना सकते हैं, यहाँ पे फ्री फॉर्मेट यूज़ किया गया है। और supplier selection form, supplier performance rating, supplier audit plan, supplier audit check sheet, incoming inspection note, customer complaint record और purchase रिक्विजिशन स्लिप, इन सभी चीज़ों का रिकॉर्ड हम मेंटेन करके रखेंगे।
तो यहीं पे हमारा Procedure for Purchase और उसकी रिक्वायरमेंट्स कंप्लीट होती हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स ये सब था Procedure for Purchase के बारे में। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाली वीडियोज़ की अपडेट्स आपको मिल जाएँ। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning, keep growing and be technical.